नमस्कार बुलेटिन में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आशा सरमाल चली शुरुवात करते बुलेटिन की लेकिन उससे पहले आपको जमू हाट लिए चलेंगे जहाँ पर मनवच सनहा और साथी साथ निर्मिला सितारमन पहुंचे हुए हैं क्या कुछ कह रहे हैं स सबसे पहले वो देखी रुपए की लागर से ट्रांस्मिशन और डिस्ट्रिबूशन सिस्टम को दूस्ट किया जा रहा है सरकारी नवगरी का जितर जिक्र चीफ सेकर्थी ड़क्तर महता ने किया मैं उसमें समय नहीं गवाना चाहता हूं लिए एक दो दहन बताना मुझे लगता है कि जरूरी होगा मुझे डोडा के राजंदर सिंग मिलने आये था अनाथ हास्र में रह करके पढ़ाई करते थे शिर्फ अपनी योगता से अनाथ हास्र में रहने वाला नौजवान जम्मू कस्मीर सरकार का इंपलाई हुआ है ये एक नई व्योथ्था है उधंपूर की अराधना दोगरा के पिता मुची का काम करते थे आज तरदर्थी और मेरी ताधारिस तथा भरस्ता चार मुक्त वेय्था ने उसे अपसर बनाने का आधार प्रूबान किया है अज़ग जम्मू कश्मीर के कोने कोने में ऐसे अन्य किवा जिनकी कहानिया चरचा में हैं मैं मानता हूँ यही नव आवेशने हमक्राइट आवेशने हमक्राइट आवेशने हमक्राइट आवेशने हमक्राइट आवेशने हमक्राइब आवेशने केवेशने आवेशने हमक्राइव श Пलाइब झाल झाल पूर्ण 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 यहाँ पर दिये जाए और उसके बाद अंतिम संसकार भी कर दिया गया लेकिन अब आज की बड़ी ताजा अपडेट यह है कि PDP अध्यक्षा महबूबा मुफ्ती लगातार इन लोगों से मिलने के लिए पहुंच रही थी इनके परिजनों से मिलने के लिए पहुंच रही थी और हैदर पुरा मुठफेर में मारे गए लोगों के आवास पर जाने का ये पूरा प्रोग्राम रखा गया था और साथी साथ आपको ये भी बताते चले कि लगातार PDP अध्यक्षा महबूबा मुफ्ती हम यहाँ पर किस तरह से सुर्खिया बटोटी वी नजर आ रही है व सबसे पहले तो अपडेट बता दीजिए कि जस तरह से महबूबा मुफ्ती को नजर बंद किया गया है कहां पर रखा गया है क्या कुछ है अश्या आपको याद होगा कि PDP अध्यक्षा और साबिक मुख्यमंत्री महबूब मुफ्ती ने आज प्रोग्राम दिया था चूंकि पहले प्रोग्राम देना पड़ता है सिक्यूर्टी लाइन्स को और उसके बाद महबूब मुफ्ती इसे पहले की घर से बाहर आती तो उ उन्हें दोबारा आज गर में नजर बंद किया गया अपने ही सरकारी रहाईज का वाक्या फियर विव सौनवार सिनेगर में उनको फिलहाल जो है कुपका रोड पर फिलहाल उन्हें गर में नजर बंद रह गया डिटेंशन की वजवाद कही एक है महबूब मुफ्ती के तर करना प्रदर चिवीट के जरिया उन्हें जमो कश्पीर में इस अटेक के बाद अपनी बयान बाजियां चारी रखी है वाला कि कई एक लीडरान पीडिपी का डेप्टेशन पहले ही गया हुआ है उसके बाद अपनी पार्टी पीसी और दिगर पार्टिव के डेप्टेशन इस गए लेकिन हाई प्रोफाइल में साविक मंतली में महबब मुदी जाने लगी थी लेकि उन्हें बहाँ जाने के लिए फिलाल इजासत नहीं मिल गए उन्हें अपने ही सरकारी गर पर फिलाल डेटेंशन में रखा गया है महबब मुदी ने कुछ देर पहले गुलिस्ता बड़ी लीडर के वहाँ जाने से हो सकता है कि माहूल खराब हो जाता जिसके वज़े से जमुकश्री पॉलिस और एडिमिस्टेशन प्रशासन ने महबब मुदी को फिलाल अलताफ एमिदबाट बर्जला डाक्र मुदसिर गुल परेपुरा के गर जाने की जासत नहीं दे लेकिन जमुल यहां पर सवाल ये भी है कि इस तरह से आप देखिए डॉक्टर मुदसर और अलताफ के परिजनों से वो मिलना चाह रही थी और क्या लगता है कि जिस हालात में वो जमुकश्मिर के अंदर भी पहुंची ही होती है क्योंकि जमु संभाग की अगर हम बात करे था और अगर उनके साथ मुलाकात होती है तो जाहिर तरीके से प्रशासन की तरफ से भी कड़ाई जो है वो रखी जानी थी लेकिन अब वहाँ पर सुरक्षा व्यवस्था कि क्या कुछ इंतजाम किये गए हैं महबब मुफ्ती की तुलना आज की डेट में अगर आप सेपरेटर्स लेटर के साथ इस मामले में करेंगे तो शायद कहना गलत नहीं होगा ये वक्त हमें याद है जब इस तरह की स्टोरी जवर करते थे सहीद रिशा किलानी के बारे में यासिन मलिक और बाकी लीडरों के बारे में इस तरह से डिटेंशन पीरिट जो था वो कभी घरू में था कभी जेरू में ता दे उसके बाद करश्मीर में 375 खत्म होने के आम शेरियों की हिला को पुका मामला हुआ महबब मुदी उसके बाद अपने घर में सीधे लाल चुक सिनगर की प्रेस कॉलनी आना चाहती थी जहां उनका जो दरना प्रदर्शर्ट पर बैटे थे अलताफ एहमद और डाक्र मुदसित के गर का वाया गर के लोग के साथ दर की रुमें आप देखते हैं पिनकर में एक बड़ी एहम श्क्राइब को इस तरह से बार बार रोके जाना क्या साबित करता है क्योंकि जिस तरह से महबूब मुदी किसी भी जगा पर पहुंचती हैं वहां पर धरना प्रदर्शन तो शुरू हो जाता है अगर जमू की बात क कि अलताफ मत गबट के परिवार ने जो जांबहक कुह है दर पर ऑौर उन्हें बड़ा एक ऐहम मेसेज लिया था उनने महबूब मुदी को बुलाया था कि तरफ से कोई शक्त मारा जाता हो हमेशा महभुब मुफ्ती की पेहल रहती है कि वहाँ जाकर अपराद खाना के साथ ताज़त की जाए और अमोमन हाशा आपको याद होगा कि स्किलिंग के बाद दर्ना प्रदर्शन पर बैटे परिवारों ने लीडरों को इल्जाम आए कि ट्वीटर हेंडल पर अपना कंडोलनस मेसेज देते हैं बहतर होता कि वो मैदान में आये उनके गारों के पहुंचे है कि आज के दिन वहाँ पर सांतना ही जटाने के लिए पहुंचने वाली थी महभुब मुफ्ती देखिए बिलकुल सिर्फ कंडोलनस था क्योंकि महभुब मुफ्ती ने कहा था कि 18 माग की बच्ची को पता नहीं है कि उनका बाबा का जो है इनकाउंटर मेंट डेट हुई है और दो सा दो बच्चे अलताफ हमत बाठ की है उनको पता नहीं है कि उनके वालिद गर से अपन पता नहीं है तो महभुब मुफ्ती अहली खाना से मिलना चाहती थी उनको सुनना चाहती थी उनके साथ इस दर्द को बाटना चाहती थी लेकिं प्रशासने फिलहाल कानूनी विवस्ता को देखते हुए उन्हें वहाँ जाने के लिए तो फिलहाल आपने देखा कि सह तरह पता नहीं है तो महभुब मुफ्ती वहाँ पर जाना चाहती थी और उनकी परिजनों से मिलना चाहती थी सांथवना यहाँ पर जताना चाहती थी लेकिन उसके पहले ही नजर बंद कर दिया गया है आगे बढ़ जाएंगे अब आपको राजोरी लिए चलेंगे क्यूंकि र लगातार आप देखी राजोरी के अंदर से किस तरह से सूर्थेहाल बनते हुए नजरा रहे हैं अब राजोरी में हेल्वेट पहनने का भी रिवात शुरू होगा और दो पहिया वहां चालकों को खरिदना पड़ेगा अब हेल्वेट और ट्राफिक पुलिस ने हेल्वेट और ट्राफिक पुलिस किस तरह से काम कर रही है ये देखने वाली बात है क्योंकि राजोरी में अब यहां पूरी तरह से हेल्मेट पहनना बहुत जरूरी हो गया है और जो भी शक्स यहां नहीं पहनेगा हेल्मेट और उसके बाद उस पर कारवाही किस तरह से होगी ये दे में लाई जा सकती है पहाँ जला है, लारी में बाइस कषनी है लाक, मेल जाना है आपक्षाई जानाइए खर जाहिए इस भी साइज से ओंगने खर dissüze warto है कोशी है बन्टानी पाड़ी पार्दी टीज़ूंग ईजिसने के उचाएंगता साँच्ट मैं इज्टीजी इन दिएू समया आद एज रहा हो दो खालेदेगा है आद पूसे हैं प्रफित्स बन्सेच्ट पारोगा है मैं एजिए खाले रहा हो मेरी वीडियो नहीं है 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 यहाँ नहीं है ठीडियो नहीं है वीडियो नहीं है करते कि अजस्ते वीडियों है So I would think the more number of ground level activities will lift the economy to such an extent, it may draw people to come in and participate along with you for building the strengths of JNK's economy. I need not assure again that the development of JNK in every aspect, and I can see some of the specific programs which the Latin Governor has decided, have gone in favor of health and education. World Bank or multilateral funding are all now being pulled through an agency which takes care of economic revival of JNK, and that is also making a difference. JNK कश्मीर को किस तरह से लेकर जाएंगे, इस पर भी मन्थन होता हुए, उसी पर किस तरह से घाटन हुआ है, वो भी सबके सामने. विकास की रापर JNK कश्मीर को किस तरह से लेकर जाएंगे, इस पर भी मन्थन होता हुआ नजर आया. आगे बढ़ जाएंगे और राजोरी आपको लिए चलेंगे, क्योंकि राजोरी से ही पुरी तरह से अपडेट जो है, वो देखने को मिल रही थी, लगातार वहाँ पर सूर्तेहाल क्या कुछ बंते हुए नजर आये. ट्राफिक पुलिस किस तरह से कामकाच करती हुए नजर आ रही है, वो दिखाना बहुत जरूरी था, क्योंकि एक बार फिर से ट्राफिक पुलिस जो है, वो हरकत में आती हुए नजर आई है, सडकों पर जस तरह हर दिन हाथ से पेशा रहे हैं, उसी पर नकेल कसने के लिए कमी लाने के लिए ट्राफिक पुलिस पुरी तरह से बाधे हो चुकी है, लेकिन साथी साथ आप ये भी समझे कि लगातार ट्राफिक पुलिस को काम करना कितना जरूरी था, और उसके साथ ही आप ये भी देख रहे हैं कि आप जमीन पर पुलिस के इस तरह से अलर्ट पर आ है जमशेत क्या कुछ अप्डेट है किस तरह से ट्राफिक पुलिस वहां पर हरकत में आई है जो को पहले में आपको यह मंदी वाला यह पूर्शन दिखाता हूं खास करें कि सिटी के बीच का बीच का पूर्शन है क्योंकि यहां पे पिछले कुछ दिन उसे तो फैयावान ज सब्सक्राइब करते हैं किस तरह की कारवाई शुरू की गई यहां सरा हम देली के जैसे हम देली चलान करते हैं जो से वाइलेशन आ विजिवाल अफेंस में जैसे हैलमट मक्सिमाम को माइनर बच्चों है आप पहला नंबर तो आपकर मैं शुक्री आदा करता हूं कि जो हम हमारी चलाना बनता ही नहीं है तो इसी तरह से हम बहुत सी गारी सीज़ की है यह से माइनर बच्चा होता है उसकी हलमन नहीं होती है डाकुमेंस जैसे लाइसन्स नहीं होता है उसकी वीजिवाल अफेंस में हम चलान करते हैं तो सुबस लेके कितने चलान की क्यों किया यह क सब्सक्राइब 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 ग्राउंड सेच आपर दो पहिया वाहनों पर किस तरह से नकेल कसी जाएगी ये देखने वाली बात ही लेकिर उसके साथ अब ये देखना होगा कि जो यहान आके बंदी की गई है उसके बाद कितना असर शहर के अंदर देखा जाएगा ये बड़ा सवाल रहेगा आगे भी पंचायत के कई लोग इस योजना से आज भी वंचित हैं तमाम उप्चारिकताय पूरी करने के बावजूद भी कही न कहीं लोगों को मायूसी हास लग रही है और सरकारी दफ्तरों के चकर काट काट कर अब ये लोग ठक हाथ चुके हैं और प्रशासन से भी गुभार यहाँ पर लगाई गई है लेकिन उसके बावजूद भी आप देखे कितना काम हुआ है रामबन के अंदर ये देखने वाली बात है जहाँ पर प्रशासन और सरकार की तरफ से बड़े बड़े दावे पेश किये जाते हैं कि जमीरी सता पर पर योजनाओं को पहुंचाने क का काम हो रहा है कितनी योजनाओं और पर योजनाओं ग्राउंड जिरो पर पहुंचती है ये देखने वाली बात है लेकिन उसके साथ ही सबसे पहले आपको सुना देते हैं कि स्थानी लोगों का क्या कुछ कहना है जरा वो देखी सबी लोग बोलते हैं कि सरकार इतना पैसा दे रही है लेकिन हम ग्रीबों को तो एक कीचिन भी नी मिला बंकान की तो चलो देखो आप ऐसी हालत है अब एक ही कमरे ना नीचे आसे हमने थोड़ा बहुत किया था इसको ऐसे मतलब बाकी और चलिए तो नदीम के पास चलेंग पर कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा है जी बिल्कुल आशा देखिए मैं आपको एक चीज़ बता दूँ प्रधान मंत्री आवास यूजना के तह जहां हम कहें कि गरीब लोगों को जो है ग्रहने के लिए घर बनाने के लिए सरकार की तो से मदद दी जा रही है लेकिन अ दो हजार ग्यारा में जिनका नाम शामिल था उसके बाद अवास पलस में भी कुछ लोगों को जो है शामिल किया गया लेकिन अभी भी जब हम ग्रोंड पे जाते हैं तो जो डिजर्विंग लोग है जिनको यह पी एम में वाई के तहत मदद मिलनी चाहे उन लोगों तक नह कुछ लोगों को एंटर किया और वहां भी हमने देखा कहीं ने कहीं जब हम लोगों से बात करते हैं क्योंकि रूरल ड्वेलप्मेंट डिपार्टमिंट जो है इस स्कीम को देख रही है तो उनके पास मैं बार इतनी ज्यादा नहीं है कि हर पंचाइट में वो जा सके उनके क्यों लोगों का नाम वहां तक किन नहीं पहुंचाया गया है जी बिल्कुल देखिए आशा में आपको एक चीज़ बदा क्यूंकि जब पंचाइट लेवल पे जाते हैं तो वहां पे पंच और सरपंच चीज जो होते हैं कहीं जगों पे उनका अपना इंटरस्ट होता है अपने लोगों का नाम ही इस फरिस्ट में शामिल किये और जो डिजर्विंग लोग थे कहीं ने कहीं उन्हें इन चीज़ों से दूर रखा गया अब लोगों की यही डिमांड है कि जनाब इस साइट को दोबारा से खोला जाए और जो भी डिजर्विंग लोग है उनके ना अनसेफ जो मुकान है उस पर रहना काफी मुश्री रहा है उन्हें फाइदा मिला है तो आगे आने वाले समय में जो अठरा उन्नेस बीस और एकेस का समय था वहां पर लेस्ट क्यों नहीं बनाए गए यह जमीन पर लागू करने की जरूरत थी उन करमचारियों से बातशित करने की जरूरत ही जिने ये पूरे जिमेदारी सौपी गई थी जी बिल्कुल आश्या दीखिए मैंने आपको पहले ही बता दिया क्योंकि देखिए मैं आपको बताते हूँ रूरल डेवलप्मेंट डिपार्टमेंट है जो है पीएमेवारी स्कीम तो देख रहा है लेकिन देखने वाला डिपार्टमेंट जो उसके पास मैंन पावर ही नहीं है उनके पस एक व्यल्डव्यो है छे से साथ पंचाइट से उनको दे रखी है क्योंकि मैंन पावर की कमी है तो जिमेवारी जो सौपी गई थी पंचीज और जो सरपंचीज थे उनके जरीए से डाटा ल यह कहते हैं कि जराब हमारा नाम उसमें नहीं है लेकिन रूरल डिवल्प्मेंट के पास भी कोई रास्ता नहीं है क्योंकि आपके पास जो एंटर होने के जहां नाम है आप एंटर करते वह साइट ही बन्द है आप जिसमें आम जणता की तरफ से भी ढिलाई जो है वो बरत करमचारियों को काम पर लगाया जाना चाहिए था लेकिन ऐसा कुछ भी विभाग की तरफ से नहीं किया गया है जोस पर संग्याल लेना बहुत जरूरी है फिलाल गुलेटर में इतना ही देश और दुनिया की खबरों के लिए आपने रही है कुलेस्तान नियूज के साथ